नमस्कार मित्रों, Rushi Chintan Channel में आपका हार्दिक स्वागत है। हमारी साथ गायत्री महामंत्र का उच्चारण कीजिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
आज का चैप्टर है झूठा अभिमान। एक मक्खी एक हाथी के ऊपर बैठ गई। हाथी को पता न चला कि मक्खी कब बैठी। मक्खी बहुत भिन भिनाई आवाज की और कहा, भाई तुझे कोई तकलीफ हो तो बता देना, वजन मालूम पड़े तो खबर कर लेना, मैं हट जाऊंगी। लेकिन हाथी को कुछ सुनाई न पड़ा। फिर हाथी एक पुल पर से गुजरने लगा। बड़ी पहाड़ी नदी थी, भयंकर गड्ढ था। मक्खी ने कहा कि देख दो है, कहीं पुल टूट न जाए, मगर ऐसा कुछ डर लगे तो मुझे बता देना, मेरे पास पंख है, मैं उड़ जाऊंगी। हाथी के कान में थोड़ी सी कुछ बिन बिनाहट पड़ी, पर उससे कुछ ध्यान न दिया। फिर मक्खी के विदा होने का वक्त आ गया। उन्हें कहा, यात्रा बहुत सुखद हुई, साथी संगी रहे, मित्रता बनी, अब मैं जाती हूँ, कोई काम हो तो मुझे कहना। तब मक्खी की आवाज थोड़ी हाथी को सुनाई पड़ी। उसने कहा, तो कौन है, कुछ पता नहीं, कब तू आई, कब तू मेरे शरीर पर बैठी, कब तू उड़ गई, उसका मुझे कोई पता नहीं है। लेकिन मक्खी तब तक जा चुकी थी। संत कहते हैं कि हमारा होना भी ऐसा ही है, इस बड़ी पृथ्वी पर हमारा होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाथी और मक्खी के अनुपात से ही कहीं छोटा हमारा और ब्रह्मांड का अनुपात है। हमारे ना रहने के क्या फर्क पड़ता है, लेकिन हम बड़ा शोर गुल मचाते हैं। वह शोर गुल किस लिए है? वह मक्खी क्या चाहती थी? वह चाहती थी कि हाथी स्वीकार करे, तू भी है, मैं तेरा भी अस्तित्व है। वह पूछ चा, चाहती है। हमारा अहंकार अकेले तो नहीं जी सक रहा है, दूसरे उसे माने कि ही जी जा सकता है। इसलिए हम सब उपाय करते हैं कि किसी भ्रांति दूसरे उसे माने ध्यान दे, हमारी तरफ देखे, अपेक्षा न हो। संत विचार, हम वस्त्र पहने हैं तो दूसरे को दिखाने के लिए स्नान करते हैं, सजाते हैं, संवारते हैं ताकि दूसरों हम सुंदर समझे। धन इकट्ठा करते, मकान बनाते तो दूसरे को दिखाने के लिए, दूसरे देखे तो स्वीकार करे कि तुम कुछ विशिष्ट हो, ना कि साधारण। तुम मिट्टी से ही बना हो और फिर मिट्टी में मिल जाओगे। तुम अज्ञान के कारण खुद को खास दिखाना चाहते हो, वरना तो तुम बस एक मिट्टी के पुतले हो और कुछ नहीं। अहंकार सदा इस तलाश में है, वे आंखें मिल जाए जो मेरी छाया को वजन दे दे। याद रखना, आत्मा के निकलते ही यह मिट्टी का पुतला फिर मिट्टी बन जाए। इसलिए अपना झूठा अहंकार छोड़ दो और सबका सम्मान करो, क्योंकि जीवों में परमात्मा का अंश आत्मा है। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।